Hello students, welcome to O2 IAS Academy YouTube channel. I am Professor Sandhu और आज हम मेंस को लेके, मेंस की answer writing को लेके एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो है जिसको हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि इस तरह के जो क्वेश्चन अगर हमें पूछे जाते हैं तो उसका हमें किस तरह से अपना आंसर वहाँ पे राइट डाउन करना है। और आज जो हमारा क्वेश्चन है this is basically related to Mahatma Gandhi and Subhash Chandra Bose और, और उनकी जो आइडियोलॉजी थी और फ्रीडम स्ट्रगल को लेके जो उनकी अप्रोचेस थी उनमें क्या मेजर डिफरेंस था, ये हम आज के क्वेश्चन में जो है इसको डिस्कस करेंगे। Before I proceed further students, आप में से जो भी स्टूडेंट्स uh, जो हैं वो सिविल सर्विस के लिए तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो उनके लिए O2 IAS Academy का एक ऐप जो है वो अवेलेबल है। ये जो ऐप है ये आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और इस ऐप पे आपके लिए बहुत सारे कोर्सेज एंड टेस्ट सीरीज जो हैं वो अवेलेबल हैं। एंड आप में से जो स्टूडेंट जिन्होंने एचएएस का मेंस लिखना है या हरियाणा सिविल सर्विस का मेंस लिखना है उनके लिए जो टेस्ट सीरीज़ है वो ऑलरेडी जो है वो अवेलेबल है और इस टेस्ट सीरीज़ को आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। तो इस टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करके आप अपनी जो सिविल सर्विस का जो मेंस की answer writing है उसको आप जो है वो बेटर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और उसमें जो भी शॉर्टकमिंग्स हैं उसकी जो एक एनालिसिस है उसका आप साथ में कर सकते हैं। सो स्टूडेंट, आज का क्वेश्चन जो है इसको प्रोसीड करते हैं और आज का जो हमारा क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में हम डिस्कस करेंगे कि महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस की जो फ्रीडम स्ट्रगल को लेके जो उनकी स्ट्रेटजी थी, जो उनकी आइडियोलॉजी थी, उसमें क्या मेजर डिफरेंस क्या था यहाँ पे। तो सबसे पहले जब हम इस क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन लिखेंगे तो इंट्रोडक्शन में हमें क्या लिखना है, we can we can just write the simple thing about in the introduction. जैसे कि महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस दोनों ही फ्रीडम स्ट्रगल के एक प्रोमिनेंट लीडर रह चुके हैं। दोनों ने अपने अपने लेवल के ऊपर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल जो था प्ले किया था फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर। और सुभाष चंद्र बोस स्टार्टिंग में महात्मा गांधी को फॉलो करते हैं, लेकिन 1930 के बाद जो सुभाष चंद्र बोस हैं वो उनकी आइडियोलॉजिकल डिफरेंस की वजह से वो महात्मा गांधी से अलग हो जाते हैं। नो डाउट उनके एक आइडियोलॉजिकल डिफरेंस थे, लेकिन दोनों ही लीडर जो थे एक एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टफुल रहे हैं थ्रू आउट द फ्रीडम स्ट्रगल। तो इस तरह का एक सिंपल इंट्रोडक्शन हम यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे आएंगे मेन बॉडी में। तो अब हमें यहाँ पे हाईलाइट करना है उनका डिफरेंस यहाँ पे। तो डिफरेंस जब हम यहाँ पे हाईलाइट करेंगे तो उसमें हमारा जो पहला पॉइंट यहाँ पे आएगा कि उनकी आइडियोलॉजी का एक मेजर डिफरेंस था। ठीक है, जैसा कि दोनों ही महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस दोनों ही चाहते थे कि जो फ्रीडम स्ट्रगल, जो इंडिया को फ्रीडम है वो मिलना चाहिए, जल्द से जल्द मिलना चाहिए, लेकिन फ्रीडम को लेके और उसको आ, उसके लिए जो मीन्स हैं कि किस तरह से फ्रीडम को लिया जा सकता है, इसको लेके दोनों लीडर का एक डिफरेंस जो है वो यहाँ पे था। तो सबसे पहले जो डिफरेंस यहाँ पे आता है वो स्ट्रेटजी को लेके है, क्योंकि जो अगर हम स्ट्रेटजी की बात करते हैं तो जो सुभाष चंद्र बोस थे वो थोड़ा रेडिकल और रेवोल्यूशनरी आइडियोलॉजी में बिलीव करते थे, जबकि जो महात्मा गांधी थे वो एक पैसिव आइडियोलॉजी को बिलीव करते थे। Passive ideology mean to say they want to get a freedom but not through any revolutionary and radical sudden change की वजह से कोई इस तरह का फ्रीडम नहीं चाहते थे। यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जो थे वो तिलक और अरबिंदु घोष जो थे उस स्कूल की फिलॉसफी को ज़्यादा सपोर्ट करते थे और महात्मा गांधी, गोपाल कृष्ण गोखले की जो आइडियोलॉजी थी the freedom gain through the constitutional means, इस चीज़ को वो थोड़ा ज़्यादा बिलीव करते। तो पहला तो इनकी स्ट्रेटजी को लेके इनका यहाँ पे मेजर डिफरेंस था। दूसरा डिफरेंस हम देखते हैं जो मेजर राइज होता है that is during the time of the non cooperation movement. Non cooperation movement no doubt Mahatma Gandhi ji के द्वारा स्टार्ट की हुई एक पहली हम कह सकते हैं एक मास मूवमेंट थी जिसमें बहुत सारे इंडियन पार्टिसिपेशन करते हैं, ऑलमोस्ट हर रीजन और हर सेक्शन से लोग पार्टिसिपेशन करते हैं और हर आइडियोलॉजिकल स्कूल से भी, चाहे कोई एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी का था, चाहे कोई मॉडरेट आइडियोलॉजी का था, दे ऑल पार्टिसिपेटेड है। लेकिन जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जब 1922 में जब चौरा चौरी इंसिडेंट होता है और महात्मा गांधी इसको रिकॉल करते हैं, उस समय सुभाष चंद्र बोस जी को लगता है कि this is not the right time and the way to recall the movement, क्योंकि अभी हम इस मूवमेंट का जो है वो बेहतर रिजल्ट हम देख सकते हैं। लेकिन महात्मा गांधी ने उसको रिकॉल कर लिया क्योंकि महात्मा गांधी चाहते थे कि अभी शायद वो टाइम नहीं आया है, we need to more work on the technique of satyagraha, non violence में लोगों को और ज़्यादा अभी जो है वो एजुकेट और उनको समझाने की ज़रूरत है। लेकिन जो सुभाष चंद्र बोस थे वो चाहते थे कि इस मूवमेंट के जरिया से एक जो है एक जो मास मूवमेंट है उसको अब यहाँ से हमें और भी ज़्यादा फास्ट करना चाहिए। तो एक यहाँ पर भी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को लेके भी इनका एक डिफरेंस ऑफ आइडियोलॉजी यहाँ पे क्रिएट हुआ था। इसके बाद दो, जैसा कि दोनों ही नेता चाहते थे कि इंडिया को इंडिपेंडेंस मिलना चाहिए, लेकिन अगर इंडिया इंडिपेंडेंट होता है तो what could be the future of India, किस तरह का फ्यूचर ऑफ इंडिया होना चाहिए। यहाँ पे हम देखते हैं कि महात्मा गांधी देख कहते थे, उनका मानना था कि जो फ्यूचर ऑफ इंडिया है it should be not industrialise country. वो इंडस्ट्रियलाइजेशन में बिलीव नहीं करते थे। उनका मानना था कि हाँ यहाँ पे स्मॉल स्केल और खादी बेस्ड इंडस्ट्री जो है वो यहाँ पे लगानी चाहिए और इसके साथ साथ वो ग्रास रूट लेवल से जुड़े रहना चाहते थे, जिसके लिए वो एक एक स्टेटलेस सोसाइटी की फेवर भी करते थे। दूसरी तरफ अगर हम सुभाष चंद्र बोस जी की बात करते हैं तो उनका ये मानना था कि he was first of all he was very much influenced by the USSR के जो फाइव ईयर प्लानिंग थी उनसे वो काफ़ी इन्फ्लुएंस थे। वो चाहते थे कि इंडिया भी just like that communist country, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर फोकस करना चाहिए। इंडिया तभी एक मॉडर्न नेशन बन सकता है जब इंडस्ट्रियल और साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट जो होगी कंट्री में, तब जाके यहाँ पे डेवलपमेंट आएगी। और महात्मा गांधी थोड़ा साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल जो एडवांसमेंट थी आ, इतना ज़्यादा इसको फेवर नहीं करते थे। वो लेबर बेस जो इंटेंसिव इंडस्ट्री है उसको ज़्यादा फेवर करते। तो एक यहाँ पे इस तरह का जो फ्यूचर को लेके भी इन दोनों लीडर में एक यहाँ पे डिफरेंस जो था वो यहाँ पे दिया हुआ था। इसके बाद फ्रीडम की अगर हम बात करते हैं, द आइडिया अबाउट फ्रीडम, तो महात्मा गांधी जो जो जी थे वो उनका ये मानना था कि India should gain freedom very एक फेस मैनर में फ्रीडम आना चाहिए। और जैसे कि वो पहले डोमिनियन स्टेटस के ऊपर बात कर रहे थे, उसके बाद वो फुल इंडिपेंडेंस में जाना चाहते थे। लेकिन सुभाष चंद्र बोस जी थे, he was in the favour of complete, वो फुल फ्रीडम की फेवर में जाना चाहते थे। और इसके लिए वो अगर उनका मानना था अगर कोई रेवोल्यूशनरी आइडियोलॉजी भी अगर हमें यहाँ पे फॉलो करनी पड़े तो वो यहाँ पे ठीक जो है उसको हमें फॉलो करना चाहिए यहाँ पे। इसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर टाइम के ऊपर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर को लेके भी दोनों लीडर का जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था वो यहाँ पे अलग-अलग था, क्योंकि जो महात्मा गांधी थे वो नो डाउट वो ब्रिटिश और जो ब्रिटिश अलाइड थे उनकी सपोर्ट यहाँ पे करना चाहते थे। और लेकिन जो सुभाष चंद्र बोस जी थे वो ये मानते थे कि this is the right time कि अगर हम यहाँ पे एक इंटरनेशनल अगर हेल्प ले लें, चाहे हम जर्मन की हेल्प लें, चाहे हम इटली की हेल्प लें, या जापान की हेल्प लेते हैं, तो एनी वे किसी भी तरह से हम इनकी हेल्प लेके तो this is the right time, तो हमें जो है ब्रिटिश के अगेंस्ट में एक एक ऑर्गेनाइज कंपेन जो है, चाहे वो मिलिट्री कंपेन ही क्यों ना हो, हमें उसका स्टार्टिंग करना चाहिए और that is the best way to get independence from the British. और that is one of the reason कि क्यों वो इसके बाद देश छोड़ के जो है बाहर जाते हैं और आज़ाद हिंद फौज की फाउंडेशन भी रखते हैं। तो इसको लेके भी दोनों लीडर का एक डिफरेंस था यहाँ पे, जहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जी मिलिट्री का यूज़ या मिलिट्री टेक्निक्स का यूज़ करना जो था वो बेटर मानते थे इस इंटरनेशनल सिनेरियो के चलते हुए, और महात्मा गांधी इसके अगेंस्ट थे, वो इस तरह का कोई भी मिलिट्री सपोर्ट नहीं चाहते थे। दूसरी तरफ महात्मा गांधी नाजिज्म और फासिज्म की जो आइडियोलॉजी जो जर्मन और इटली प्रमोट कर रहा था उसके भी वो बहुत ज़्यादा अगेंस्ट थे, जिसके कारण वो किसी भी तरह से इन दोनों कंट्री से हेल्प नहीं लेना चाहते थे। अब सुभाष चंद्र बोस अगर हम ओवरऑल देखते हैं तो he was very radical socialist की कैटेगरी में यहाँ पे वो जाते थे, क्योंकि महात्मा का जो सुभाष चंद्र बोस थे वो ये नहीं चाहते थे कि यहाँ पे सिर्फ जो है एक पॉलिटिकल जो, जो है वो फ्रीडम जो है वो यहाँ पे दी जाए। उनका ये मानना था कि पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस जो है वो तभी मायने रख पाएगी अगर पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस के साथ साथ जो सोशल और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है हमारा उसमें भी चेंज आएगी, क्योंकि अभी भी इंडिया कास्ट सिस्टम, अनटचेबिलिटी जैसी बहुत सारी जो सोशल इविल्स है उसमें फंसा हुआ है। तो we just we don't need to focus only over the political independence, तो हमें ये अपना सोशल और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो है उसको भी पूरी तरह से बदलने की जरूरत है। तो यहाँ पे इकोनॉमिक मैं पहले भी बता चुका हूँ, महात्मा गांधी जो थे वो एक लेबर इंटेंसिव और खादी इंडस्ट्री के सपोर्ट में थे और सुभाष चंद्र बोस एक हैवी इंडस्ट्रियलाइजेशन कंट्री के फेवर में जाना चाहते थे। सोशली भी वो कास्ट सिस्टम और अनटचेबिलिटी को लेके काफ़ी ज़्यादा चेंजेस जो थी वो यहाँ पे लाने चाहती थी। तो इस तरह का अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो ये कुछ मेन फ्रीडम है वो यहाँ पे जो फ्रीडम को लेके जो आइडिया जहाँ आइडियोलॉजी है दोनों लीडर के बीच में एक यहाँ पे डिफरेंस आता है। सो, इस तरह के कुछ पॉइंट जो हैं वो हमें अपने आंसर में जरूर लिखने हैं जो की हाईलाइट बनते हैं उनकी आइडियोलॉजी और उनके व्यू पॉइंट को लेके। यहाँ पे लास्ट में जब हम कंक्लूजन करेंगे तो कंक्लूजन हम यहाँ पे किस तरह लिखेंगे, we need to write like just like in the end when we are going to sum up the sum up our answer, तो उसमें हमें दो तीन लाइनों का रेफरेंस हमें यहाँ पे देना है। पहला पॉइंट यह है कि नो डाउट के दोनों जो लीडर थे उनके अपने डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अपनी अपनी जगह पे थे, लेकिन दोनों ही अपनी देश की आज़ादी के लिए बहुत एक ऑनेस्ट एफर्ट जो थे कर रहे थे और बहुत ज़्यादा सिंसियर थे देश की आज़ादी के लिए। और दूसरा, चाहे उनके डिफरेंस ओपिनियन था लेकिन उन्होंने कभी भी किसी भी पॉइंट को लेके एक दूसरे की आइडियोलॉजी को डिसरिस्पेक्ट नहीं किया, बल्कि वो दोनों ही जो लीडर थे वो रिस्पेक्ट जो थे एक दूसरे की करते थे। और यही हमारे फ्रीडम स्ट्रगल का एक बहुत एक पॉजिटिव एस्पेक्ट देखने को मिलता था कि कोई लीडर चाहे किसी भी स्कूल को बिलोंग करता हो, लेकिन वहाँ पे जो रिस्पेक्ट थी वो एक दूसरे की आइडियोलॉजी की, थिंकिंग की, फिलॉसफी को लेके वो बिल्कुल यहाँ पे बनी हुई। तो इस तरह से एक बड़ा पॉजिटिव वे से आप अपने इस आंसर को जो है वो सम अप करेंगे। So student, this was the question for today and wish you all the very best. और बहुत जल्द हम फिर नए क्वेश्चन के साथ जो है उसको आगे मिलेंगे। ठीक है, thank you, thank you very much.